नमस्कार दोस्तों, YCT के YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। यूथ पब्लिकेशन के इस YouTube channel पे हम लोग हायर के कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अब थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान देना है, ये YouTube का जो चैनल है YCT का टीचिंग वाला चैनल अलग हो गया है। अब आपको YCT teaching centre अलग से YouTube पे सर्च करना पड़ेगा, उस पर मिलेगा। इसका लिंक नीचे दिया है, आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और बढ़िए। यहाँ टीचिंग से संबंधित सारी जानकारी आपको उपलब्ध रहेगी, ई बुक से संबंधित कुछ हायर के क्वेश्चन, टीजीटी, पीजीटी, सब टेट, सुपर टेट, सब के पेपर यहाँ सॉल्व करा जाएंगे और बुक की विशेषताएं बताई जाएंगी। अब हम लोग हायर के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे और हायर में भी बेसिकली पर्यावरण से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। पर्यावरण और मानव से संबंधित क्वेश्चन सॉल्व हो गए हैं। पर्यावरण और क्षरण के कुछ क्वेश्चन बचे हैं एग्जाम में जो आए हुए हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं, इनकी व्याख्या समेत सॉल्व कर लेते हैं। फिर पर्यावरण से संबंधित जो संस्थाएं बनी हैं उनके भी क्वेश्चन आगे सॉल्व करेंगे। एक एक टॉपिक जीएस का हम लोग कवर कर रहे हैं। तो पर्यावरण के जो क्वेश्चन कल हमने सॉल्व किए थे उससे आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कि, किसको गौण प्रदूषक माना जाता है? तो पहले गौण प्रदूषक समझिए क्या होता है। गौण प्रदूषण का मतलब होता है जो डायरेक्ट एयर में नहीं जाता है और एटमॉस्फेयर को नुकसान नहीं पहुंचाता है। कुछ होते हैं इनडायरेक्ट नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे आपने कार चलाई तो क्या हुआ, सीधे कार्बन डाइऑक्साइड पहुंच गई, कार्बन मोनोऑक्साइड पहुंच गई, ये सब डायरेक्ट नुकसान पहुंचाते हैं। बट कुछ ऐसी चीजें हैं जो इनडायरेक्ट पहुंचाती हैं, जैसे nitric oxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, ये सारी डायरेक्ट है। और कुछ गौण है जैसे ओजोन, ये द्वितीयक है, ये द्वितीयक प्रदूषक है, बाद में इसका असर दिखता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ओजोन। अगर आप ओजोन पे क्लिक करते हैं तो इसकी व्याख्या भी पढ़ सकते हैं। जब मानवीय अथवा प्राकृतिक कारणों से गैसों की निश्चित मात्रा के अनुपात में अवांछनीय परिवर्तन हो जाता है या वायु में कुछ अतिरिक्त और विषाक्त गैस या कड़के पदार्थ मिल जाते हैं तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। देखिए इस बुक की यही खासियत है। अब वायु प्रदूषण किसे कहते हैं इसकी भी व्याख्या आ गई। यही आपको एग्जाम में फायदा करेगा क्योंकि what is why air pollution दिया रहेगा तो आप इसी को पढ़ के याद कर सकते हैं। ठीक है, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitric oxide, ये सब प्रमुख वायु प्रदूषक हैं। अर्थात ये प्रदूषक स्रोत से सीधे वायु में मिलते हैं, मैंने जो अभी बात बताई। जबकि ओजोन और पैन इत्यादि गैसें गौण वायु प्रदूषक मानी जाती हैं। पैन भी याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मोक इसी के कारण बनता है। ये आगे चल के अभी क्वेश्चन आएंगे तो आप चीजें समझ जाएंगे। आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो आंख की जलन के लिए उत्तरदायी प्रकाश रसायन फोटोकेमिकल युक्त धूम कोहरे के घटक है। तो धूम कोहरा जो होता है वो कुछ गैसों के मिलने से, धूल के कणों के मिलने से बनता है। मेनली उसमें रहता है एस सी एच ओ एवं पैन, पराक्सी न्यूट्रल। तो ये एकदम याद रखिए, P N, P N exam में बहुत बार पूछा जाएगा, और उसके साथ एच सी एच ओ। जब भी धूम कोहरे, कोहरे की बात आएगी तो ये सबसे दिल्ली में, जैसे आपने सुना होगा कि दक्षिण एशिया में आज से सात आठ साल पहले काले बादल छा गए थे, धूम कोहरा हो गया था। दिल्ली में ठंड में ये समस्या आती है, पूरी दिल्ली प्रदूषित हो जाती है, वायु से प्रदूषित। दिल्ली देखिए ऐसा महानगर है जिसमें तीनों महानगर से अधिक चार पहिया चलती है, कारों की संख्या बहुत अधिक है, जिसके कारण वहाँ पे वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा होता है। और वहाँ पे ये चीज़ें ठंड में ये चीज़ें पैन भारी होती है और ठंड में नीचे बैठने लगती है, जिससे चारों तरफ अंधेरा छा जाता है। इसकी व्याख्या पढ़ लीजिए। आंखों में जलन के लिए ये उत्तरदायी है। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे इफेक्ट शरीर पर पड़ते हैं। फोटोकेमिकल युक्त धूम कोहरे के घटक एस सी एच ओ तथा पैन है। पैन मतलब पायरॉक्सिल नाइट्रेट, ये गैस है एक तत्व मुख्यतः आंखों के जलन के उत्तरदायी होते हैं। इसका उत्सर्जन मुख्यतः परिवहन क्षेत्र से होता है, इसलिए दिल्ली में धूम कोहरा ठंड में बहुत ज्यादा छा जाता है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये एग्जाम में आया हुआ कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। अब जैसे यूजीसी नेट जेआरएफ में देखिए दो हज़ार ग्यारह में आया कि तब दो हज़ार ग्यारह में पर्यावरण नया नया चालू हुआ था, बहुत आसान क्वेश्चन आते थे, अब इतने आसान नहीं आते। जैसे भारत के महानगरों में वायु प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? परिवहन खंड, तापीय शक्ति, म्युनिसिपल अपशिष्ट। जब यहाँ महानगर दे ही रखा है तो सही आंसर परिवहन खंड होगा। सबसे अधिक ट्रांसपोर्ट से ही एयर पॉल्यूशन होता है, तो इसका सही आंसर एयर पॉल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी प्रदूषित करने वाली वस्तु परिवहन क्षेत्र से नहीं उत्सर्जित होती? देखिए परिवहन क्षेत्र से मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, और ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन, ये सब उत्सर्जित होते हैं। लेकिन सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होती है ये हमारे प्रशीतक, एसी, रेफ्रिजरेटर, इन लोगों से, इनसे उत्सर्जित होती है। तो इसको सही आंसर कौन सी नहीं होती है, किस क्षेत्र से नहीं उत्सर्जित होती है, तो इसका सही आंसर होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, ये देखिए प्रदूषणकारी गैस क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी का उत्सर्जन परिवहन क्षेत्र से नहीं होता, ये आपको याद रखना है। ये मेनली एसी, सोफा, फोम एवं प्रणोदक से निकलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो शहरी क्षेत्र में प्रदूषणकारी गैस कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रमुख स्रोत क्या है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रमुख स्रोत क्या होगा, आप खुद सोचिए। अभी मैंने बताया शहर दिया है, शहर में थर्मल पावर होता है लेकिन शहर से बाहर होता है, मेनली बीच शहर में तो थर्मल पावर नहीं होता है। ठीक है, मेनली जब भी शहर के प्रदूषण की बात आएगी तो आप परिवहन क्षेत्र मारेंगे ट्रांसपोर्ट। इसका सही आंसर क्या होगा? ट्रांसपोर्ट। तो कार्बन मोनोऑक्साइड प्रमुख स्रोत परिवहन क्षेत्र का है। इसका मुख्य कारण जनसंख्या और ये सारी चीजें तो है ही हैं, ये तो आप अभी मानव पर्यावरण जब हमने पढ़ाया था तब ये सारी चीजें आपको बता दी थी। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए इसमें बहुत आसान आसान क्वेश्चन आ रहा है।
ये देखिए दिसंबर 2000 का है, 18 का। ऊपरी वायुमंडल में निम्नलिखित में से कौन सी गैस उस श्रृंखलित प्रक्रिया को आरंभ करती है जिससे ओजोन टूटता है? देखिए ओजोन तोड़ने के लिए जिम्मेदार है सीएफसी। कौन है? सीएफसी। तो सीएफसी में कौन सी है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मतलब क्लोरीन है। क्लोरीन जो गैस होती है यही ओजोन प्रक्रिया को तोड़ती है। और क्लोरीन की ये खासियत है कि ये ओजोन के एक लाख अणुओं का नुकसान करती है, ओजोन के एक लाख अणुओं का नुकसान करती है। इसका सही आंसर होगा क्लोरीन। सीएफसी याद रखिए, उसी से क्लोरीन याद रखिए। देखिए सही आंसर इसका क्या है? क्लोरीन। ये लिखा भी है यहाँ, एक लाख अणुओं का विखंडन करती है। तो इस बुक की यही खासियत है कि इसको जब आप पढ़ेंगे तो आपको इतनी अच्छी व्याख्या दी रहेगी कि उसके चारों ऑप्शन भी तैयार हो जाएंगे, प्लस अगल बगल की जानकारी भी आपको उपलब्ध हो जाएगी। एग्जाम में आने वाले बहुत सारे क्वेश्चन इन्हीं बुक से आपको मिल जाएंगे, उसके लिए आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इसके लिए जरूरी है ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए कि लोग जान सकें। इसके अलावा ई बुक उपलब्ध ही है, फ्लिपकार्ट से मंगा सकते हैं और हार्ड कॉपी भी आप डायरेक्ट खरीद सकते हैं दुकानों से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफेनॉल्स। ये जलीय पर्यावरण का प्रदूषण है और ये मेनली जो होता है वो इसमें दिया नहीं है, अच्छा दिया है, ठीक है ना। ये मेनली जो सीवेज बहिस्राव है, सीवेज से निकलना, वेस्ट इंसिडेंट, मतलब बायोडिग्रेडेबल चीजों से ही होता है। बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक जो है उन्हीं से होता है। तो इसका मतलब इसमें चूज द मोस्ट तापकृत संयंत्र और परिवहन क्षेत्र छोड़ दीजिए, टॉक्सिक डम्प्स हो गया, सीवेज इन्फ्लुएंट हो गया, बहिस्राव हो गया, वेस्ट, तो एक, दो और तीन इसका सही आंसर होना चाहिए। सीवेज इन्फ्लुएंट, वेस्ट इंसिडेंट और टॉक्सिक डम्प्स, ये है। ताप विद्युत संयंत्र से नहीं होता, परिवहन क्षेत्र से नहीं होता। और तो इसका क्या कहते हैं आंसर देखिए, एक तीन पाँच एक दो चार पाँच दो तीन चार पाँच एक दो तीन, एक दो तीन दे रखा है, यही इसका सही आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर है ये क्या कहते हैं वन जीरो सेवन, तो सेवन का आंसर क्या हो रहा है वन थ्री फाइव। फाइव में क्या है परिवहन क्षेत्र, फाइव तो है ही नहीं है इसमें, ट्रांसपोर्ट सेक्टर, ठीक है। तो इसका आंसर चेक करते हैं, गलत है, इसका आंसर यही होना चाहिए। मैं बोल रहा हूँ one two three, one two three ही होगा क्योंकि ये बायोडिग्रेडेबल है सब। पीसीबी द्वारा जलीय पर्यावरण का प्रदूषण सीवेज बहिस्राव, अपशिष्ट भस्मक और विषाक्त कचरे द्वारा ही होता है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए और सही आंसर है। आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कथन और कारण है, और कथन क्या दिया हुआ है, झीलें नदियों की अपेक्षा कम प्रदूषित होने की ओर प्रवृत्त है। ये एकदम गलत है, क्योंकि झीलें ज़्यादा प्रदूषित होती हैं, एक जगह पानी इनका इकट्ठा रहता है, शहर की सारी चीज़ें, नदियों का पानी तो फ्लो करता रहता है और नदियों में बरसात में पूरा पानी का पानी बदल जाता है, प्लस ग्लेशियर के द्वारा पेरिनियल रिवर जो होती है उनमें पानी हमेशा बदलता रहता है, एक जगह टिकता नहीं, तो झील में तो हमेशा पानी आता रहता है, तो झील में हमेशा प्रदूषण आता रहेगा, उसका पानी जल्दी बदलता नहीं है, है ना, बहुत समय लग जाता है। तो ये पहला कथन तो नो डाउट एकदम गलत है। झीलें नदियों की अपेक्षा कम प्रदूषित नहीं, ज़्यादा प्रदूषित होती है। जल प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा परिवर्तित होता है, तो ठीक है, झीलों का जल जो है वो परिवर्तित होता है, लेकिन उसमें बहुत समय लगता है। तो इसका सही आंसर मतलब ए गलत है, ए गलत है, A is not correct, R is correct, इसका सही आंसर ये होगा। देखिए व्याख्या भी लिखी है, झीलें नदियों की अपेक्षा कम प्रदूषित होने की प्रवृत्ति होती है, गलत है, है ना, नदियां कम प्रदूषित होती हैं, झीलें ज्यादा होती हैं, तो इसमें ये गलत दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिर झीलों से संबंधित है। इसमें क्या दिया है, नदियों की अपेक्षा झीलों के प्रदूषित होने की अधिक संभावना होती है, एकदम सही है, यहाँ पे ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, झीलों के जल को प्रतिस्थापित होने में दशकों लग जाते हैं, ये भी एकदम सही है। तो यहाँ पे कथन और उसका कारण दोनों सही है, तो इसका answer both A are correct and R is the correct explanation of the A, that's it. Next question पे आते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें देखिए आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। आप खुद समझिए कि झीलें एक जगह रहती हैं और एक जगह जब झीलें रहती हैं तो क्या होगा, झीलों में चारों तरफ से प्रदूषण आएगा, उसका पानी जल्दी बदलता नहीं, सदियां लग जाती हैं पानी बदलने में, तो वो अधिक प्रदूषित हो जाएंगी। जबकि नदियां रहती हैं उनका पानी हमेशा बदलता है, हर सीजन में बारिश होती है, प्लस ग्लेशियर के थ्रू पानी एक जगह इकट्ठा नहीं रहता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो सुमेलित करने के लिए है। इसमें चीजें दी हैं जैसे more oxygen demanding water bodies, तो मोर ऑक्सीजन कहाँ डिमांड है, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा जीव जंतु बायोस्फीयर होगा, जहाँ पे उष्ण यूट्रॉपिक बहुत ज़्यादा होगा, वहीं पे ऑक्सीजन की अधिक मात्रा की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए आधुनिक वॉशिंग पाउडर, कृषि अपक्षय, अपशिष्ट भस्मीकरण और विषाक्त पाटन स्थल, पेपर मिल और खाद्य प्रसंस्करण इकाइयाँ जहाँ होंगी, यहाँ पे ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी पानी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें क्या है, पादप पोषक तत्व। पादप पोषक तत्व तो हमेशा ध्यान रखिए, ये अपशिष्ट, ये आधुनिक वॉशिंग पाउडर और कृषि अपक्षय, ये कृषि से जो अपक्षय निकलता है और वॉशिंग पाउडर जो होता है, इसमें ऐसे बहुत सारे मिनरल होते हैं जो पौधों के लिए बहुत फायदेमंद भी होते हैं। तो पादप पोषक तत्व तो इसमें मिलेगा बी में। और एसिड, एसिड जो निकलेगा ये खान अपोहन है और उसके बाद लास्ट है हमारा क्या, पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफेनाइल्स। तो इस पे अभी हमने बात की थी, ये कहाँ से निकलता है, जहाँ बायोडिग्रेडेबल है, तो ये खान परिवहन हो गया, ये अपशिष्ट भस्मीकरण और विषाक्त पाटन स्थल से निकलता है, जहाँ पे गड्ढों में क्या करते हैं हम कूड़े को डाल देते हैं, ऐसे विषाक्त टॉक्सिक पदार्थों को डाल देते हैं, वहां पे ये संभावना रहेगी। तो इसमें अगर हम ऑप्शन मिलाते हैं तो क्या मिलेगा, ए का मिलेगा फोर, तो इसका ऑप्शन देखते हैं, ए का फोर मिलेगा, डी का और बी का फोर टू, तो ये होना चाहिए फोर टू वन थ्री, हाँ यही है इसका आंसर। इसकी व्याख्या भी आप पढ़ सकते हैं, सामने दी हुई है कि कहाँ पे क्या क्या चीजें यूज होती। देखिए अधिक ऑक्सीजन की मांग करने वाला जलाशय, यहाँ पेपर मिल और खाद्य प्रसंस्करण, इसकी जरूरत होगी। पादप पोषक, आधुनिक वॉशिंग पाउडर और कृषि अपक्षय यूज होगा। अम्ल में खान अपोहन से और पॉलीक्लोरिनेटेड बाई फेनाइल्स जो है अपशिष्ट भस्मीकरण से विषाक्त पाटन से मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, निम्नलिखित में कौन सा वायु प्रदूषक कक्ष दुर्गंध शामक से पैदा होते हैं? दुर्गंध शामक जो होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, वाष्पशील कार्बनिक होते हैं, यौगिक होते हैं। कार्बन देखिए एक ऐसी श्रृंखला है, कार्बन के अणु उनकी संयुक्ता चार होती है और इसके कारण ये इतने ज़्यादा मॉलिक्यूल बनाते हैं, इतने ज़्यादा अपने पॉलीनेट बनाते हैं कि क्या कहते हैं, इनकी संख्या बहुत है। इसीलिए देखते हैं आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को एक अलग पार्ट में बदल दिया गया है। करीब लाखों कार्बन से मिलकर तत्व मिलते हैं और उसी के कारण से जब उनको जलाया जाता है तो ये समस्या आती है। तो इसका हमेशा याद रखिए, जब भी ये वर्ड आ जाए क्या, दुर्गंध शामक, तो इसके लिए आंसर हमेशा वाष्पशील कार्बनिक यौगिक होगा। यहाँ ओजोन दे रखा है, ये गलत दे रखा है, क्योंकि इसके लिए हमेशा क्या होगा, व्याख्या देख लेते हैं तो समझ में आ जाएगा। वाष्पीय कार्बनिक यौगिक वायु प्रदूषक कक्ष दुर्गंध शामक से पैदा होते हैं, कार्बनिक यौगिक कार्बन के रासायनिक यौगिकों को कहा जाता है। देखिए गलत आंसर दे रखा है, इसका आंसर हमेशा कार्बन होगा। ठीक है ना, ये एडिटिंग में गलत है, किताब में नहीं गलत होगा, आप परेशान मत होइए, किताब में सही होगा। यहाँ पे एडिट करते समय उन्होंने कर दिया होगा, लेकिन इसका सही आंसर क्या होगा, हमेशा वाष्पशील कार्बनिक यौगिक होंगे, ये आप याद रखिए। ये वर्ड याद रखिए, ये वर्ड जहां पे आ जाए दुर्गंध शामक, तो इसका मतलब वाष्पशील कार्बनिक यौगिक है। ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, देख लीजिए, ये पूछा गया है यूजीसी नेट में दो हज़ार उन्नीस में। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है ये है यूट्रॉफिक जल में केमिकल ऑक्सीजन की मांग। यूट्रॉफिक का मतलब ऐसा जल जहां पे ठंडे प्रदेशों की झीलें नहीं, गर्म प्रदेशों की झीलें, जैसे केरल की वेम्बनाड झील है, ऐसी झीलें जिसमें बहुत सारा बायोस्फीयर पाया जाता है, बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हैं, है ना, बहुत सारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं, वहाँ ऑक्सीजन की मांग हमेशा ज़्यादा रहेगी, तो क्या रहेगी, उच्च रहेगी। केमिकल ऑक्सीजन की मांग हमेशा क्या रहेगी, उच्च रहेगी। देखिए इसका आंसर ये है। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जहाँ पे जीवित चीज़ें पाई जाएंगी वहीं तो ऑक्सीजन की डिमांड रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में कौन सी बीमारियां प्रदूषित जल के कारण होती है। देखिए प्रदूषित जल के कारण बहुत सारी बीमारी होती है, जैसे हैजा हो गया, ठीक है ना, ये सबसे ज़्यादा होने वाली बीमारियों में से एक हैजा है। एक जो भारत से उन्मूलित हो चुका है 2014 में पोलियो, ये भी होता था, ठीक है। ऐसी बहुत सारी बीमारी हैं, तो इसमें बीमारियों के नाम दे रखे हैं, जैसे दे रखा है गियार्डिया, ठीक है, ये भी होता है प्रदूषित जल से, अमीबा ये भी होता है, मोबिसिस और टाइफाइड भी होता है। डेंगू मच्छर के काटने से होता है, आप जानते हैं, है ना। तो इसमें सही आंसर कौन सा, जल के कारण होती है, तो डेंगू को छोड़ दीजिए और सही आंसर मिला लीजिए, तो सही क्या हो जाएगा, डेंगू है सेकंड, सेकंड को छोड़ दीजिए तो डी आंसर होगा इसका सही। ये देखिए डी आंसर है, इसमें व्याख्या भी दे रखी है, आप व्याख्या किताबों से पढ़ सकते हैं और इसको आपको याद करना पड़ेगा कौन किससे होता है, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए इस बुक की यही खासियत है कि इसमें इतनी अच्छी व्याख्या लिखी हुई है कि एक क्वेश्चन से आप व्याख्या उसकी पढ़ेंगे तो आपके 10 क्वेश्चन तैयार होंगे। ये YCT की खासियत है, इसीलिए आपको बोलते हैं ज़्यादा से ज़्यादा ई बुक्स पे ही पढ़िए, नहीं पढ़ सकते हैं या हार्ड कॉपी मंगा लीजिए, जैसे भी मंगा लीजिए और पढ़िए, और आप निश्चित ही एग्जाम में सफल होंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पानी में किसकी अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन देखिए, पहले एक चीज जान लीजिए, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता क्या है। ब्लू बेबी सिंड्रोम एक रोग है, है ना। यह ऐसा रोग है जो नाइट्रेट की अधिकता से होता है। जब नाइट्रेट की अधिकता हो जाती है तो हमारी जो हीमोग्लोबिन है, जिसकी ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता कम हो जाती है। क्या हो जाती है इसकी? ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता कम हो जाती है और शरीर में धीरे धीरे कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ती जाती है और पूरा शरीर का खून नीला पड़ जाता है। इसीलिए इसको बोलते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो ये नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है। नाइट्रेट एक जल प्रदूषक है। और भारत की अगर बात करें तो भारत के बिहार, गंगा के तटवर्ती, गंगा के जो डेल्टाई क्षेत्र हैं, कि जैसे बिहार हो गया, बांग्लादेश में तो ये समस्या बहुत ज़्यादा है, भारत में बिहार हो गया और पश्चिम बंगाल, इससे बहुत प्रभावित रहता है। इसका सही आंसर ब्लू बेबी सिंड्रोम का नाइट्रेट है। एक चीज यहीं पे आपको मैं बता देना चाहता हूं, ब्लू बेबी सिंड्रोम अगर बात करें हम तो ये हमारा हार्ट है, इस हार्ट में यहाँ पे बच्चों के, आपने देखा होगा, सुना होगा कि बच्चों के दिल में छेद हो गया है, बच्चों के दिल में छेद है। तो जो बच्चों के दिल में छेद रहता है, उस छेद के कारण जब वो छः सात आठ साल के होते हैं तो ये छेद भी क्या होता है, इनलार्ज हो जाता है। और जब ये इनलार्ज हो जाता है, इसमें जो ब्लड बहता है वो प्योर ब्लड बहता है, इसमें जो ब्लड बहता है वो इम्प्योर ब्लड बहता है। तो इम्प्योर और प्योर ब्लड आपस में मिलने लगते हैं और इसके कारण भी बच्चे में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और उसका क्या कहते हैं, शरीर नीला पड़ जाता है। और ये ब्लू बेबी सिंड्रोम वहाँ भी इस रोग को बोलते हैं। तो ये हमेशा ध्यान रखिए, दिल में छेद होने के कारण भी ब्लू बेबी सिंड्रोम हो सकता है और नाइट्रेट की अधिकता के कारण भी ब्लू बेबी सिंड्रोम हो सकता है। ये प्रदूषण के कारण है और ये वाला जो छेद है ये जन्मजात होता है। ये क्या होता है, जन्मजात होता है। आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूर्वी भारत के बड़े हिस्से में भूजल निम्नलिखित किससे, वही पूर्वी भारत, पूर्वी भारत मतलब आपका बिहार से लेके क्या कहते हैं पश्चिम बंगाल वाला एरिया, गंगा का डेल्टाई क्षेत्र हमेशा नाइट्रेट की अधिकता, नाइट्रेट को संखिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं वहां बंगाल में, संखिया भी बोलते हैं। और इसके कारण कौन सा रोग होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो ये रोग जानते हैं। ऐसे बहुत सारे रोग हैं जो वायु प्रदूषण के कारण होते हैं, अधिकता के कारण होते हैं, जल प्रदूषण की अधिकता के कारण। जैसे एक रोग है फ्लोरोसिस, फ्लोरीन की अधिकता के कारण होता है। अगर आप यूपी में रहते हैं तो यूपी में कानपुर के आगे उन्नाव आइए, उन्नाव से गंगा का किनारा पकड़े चले आइए, प्रतापगढ़ की बेल्ट तक आप देखेंगे लोगों के दांत पीले रहते हैं, खुरदुरे रहते हैं, वो फ्लोरीन की अधिकता के कारण होता है। पानी में वहाँ फ्लोरीन की अधिकता है, फ्लोरोसिस बोलते हैं। तो ये नाइट्रेट की अधिकता होती है और इसके कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। वही क्वेश्चन है जो अभी हुआ था। और आर्सेनिक की अधिकता के कारण भी समस्या आती है, तो यहाँ आर्सेनिक भी सही है। ये देखिए, पूर्वी भारत के बड़े हिस्सों में भूजल आर्सेनिक से प्रदूषित होता है। आर्सेनिक धातु के समान एक प्राकृतिक तत्व है। पेयजल, भोजन एवं वायु के माध्यम से मानव शरीर में एक निर्धारित मात्रा होती है। हर एक मिनरल मानव शरीर में सत्रह मिनरल नेसेसरी है जो पाए जाते हैं और सबकी शरीर को आवश्यकता होती है। उसमें एक मात्रा निर्धारित है कि इतनी चाहिए, लेकिन अगर उससे अधिक हो जाए तब रोग होने लगता है। वही स्थिति यहाँ है, अगर इससे अधिक हो जाए तो समस्या आर्सेनिक से आने लगती है। भारत के पूर्वी राज्यों में जैसे पश्चिम बंगाल, बिहार, असम तथा झारखंड के कुछ क्षेत्रों में आर्सेनिक से प्रभावित पेयजल पाए जाते हैं, जो समस्या पैदा करते हैं। बांग्लादेश में ये समस्या और गंभीर है, तो बताए गंगा के डेल्टाई क्षेत्र में ये समस्या आती है, तो ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरीय जल में CO2 के सामान्य वांछित स्तर से अधिक अवशोषण तथा विघटन होने के साथ क्या होगा? हमेशा याद रखिए CO2 के अधिकतर से हमेशा समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा, पानी का जल स्तर बढ़ जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड की अधिक मात्रा पानी का जल स्तर बढ़ा देती है। आप कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, उसमें क्या रहता है, सोडा पीते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ही तो घुली रहती है, तो जब ऐसे ऐसे हिलाते हैं तो क्या होता है, पानी ऊपर बढ़ाता है। तो इसमें समुद्री स्तर में उत्थान होना। एकदम आसान सा आंसर है इसका, इसके लिए परेशान ना होइए, बस ध्यान रखिए कार्बन डाइऑक्साइड जब भी पानी में मिलती है तो पानी का जल स्तर बढ़ा देती है। देखिए ये क्वेश्चन कब आया हुआ है, ये देखिए जेआरएफ दिसंबर 2006 में आया हुआ है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको हायर में मिलेंगे और आप इस बुक से पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। आपके जो जीएस के 30 क्वेश्चन है वो नो डाउट आप अपने सब्जेक्ट में तो माहिर होंगे ही, लेकिन अगर इन 30 क्वेश्चनों को आप सही कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। इसके लिए वाईसीटी पूरी तरह से आपके साथ है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है, कौन सी प्राकृतिक प्रकोप वनस्पति संपत्ति और जीवन को अधिकतम नुकसान पहुंचाता है? कौन सा प्राकृतिक प्रकोप, कौन सा प्राकृतिक प्रकोप? कल भी बताए थे, आज भी बताए हैं कि हमेशा बाढ़ और सूखा, बाढ़ और अकाल मानव को सबसे अधिक नुकसान आज तक पहुंचाए हैं। तो जल और मौसमी प्रकोप इसमें होगा, एकदम याद रख लीजिए। अब आप दो चार दिन से सॉल्व कर रहे हैं, मैं चीजें बताता जा रहा हूं, आपको याद कराता जा रहा हूं, कुछ चीजें ऐसी याद कर लीजिए। सबसे अधिक नुकसान किससे होता है? बाढ़ और अकाल से। तो मौसमी प्रक्रिया और जल एकदम सही आंसर है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है, निम्नलिखित में कौन सा प्राचल जल में प्रदूषक संकेतक के रूप में उपयोग नहीं किया जाता? तो इसमें कौन सा नहीं यूज किया, देखते विघटित ठोस पदार्थ होते हैं, कॉलीफॉर्म काउंट होता है, विघटित ऑक्सीजन होती है, घनत्व तो कभी नहीं यूज किया जाता, घनत्व तो कभी नहीं यूज किया जाता। तो इसका सही आंसर घनत्व होना चाहिए। देखिए एकदम सही आंसर है, ठीक है। कुल विघटित ठोस पदार्थ, कॉलीफॉर्म काउंट, विघटित ऑक्सीजन, ये सब प्राचल जल में यूज किए जाते हैं, कभी भी घनत्व नहीं यूज किया जाता। तो इसका सही आंसर घनत्व है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, भारत के शहरों में धूम में मुख्यतः शामिल होते हैं क्या? सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और अंजले अनहाइड्रोकार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड, एमपीएम और सल्फर के ऑक्साइड और ओजोन। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें देखिए नाइट्रोजन के ऑक्साइड और अंजले हाइड्रोकार्बन सही आंसर होना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने ये लिख दिया है, हाइड्रोकार्बन लिख दिया है, हाइड्रोकार्बन होना चाहिए। तो भारत के शहरों में धूम में मुख्यतः नाइट्रोजन के ऑक्साइड और अंजले हाइड्रोकार्बन शामिल होते हैं, हमेशा क्या हाइड्रोकार्बन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसी क्वेश्चन के साथ क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं। ये क्वेश्चन है, सूची में मृदा प्रदूषण के स्रोतों की पहचान कीजिए। मृदा प्रदूषण जो होते हैं वो कौन-कौन से हैं? निम्नलिखित सूची में से मृदा प्रदूषण के स्रोतों की पहचान कीजिए। पहला औद्योगिक बहिष्राव मृदा प्रदूषण करता है, बिल्कुल ठीक है। यूट्रोफिकेशन सुपोषण। तीसरा unscientific disposal of nuclear waste, मृदा को ये भी नुकसान पहुंचाएगा। ऑफशोर ऑयल ड्रिलिंग ये भी नुकसान पहुंचाएगा। और विषाक्त प्रणालियों का अनुचित अनुप्रबंध। तो इसमें तो लगभग सभी चीजें होनी चाहिए, 1 2 3 बहुत सारा पांच आंसर दे रखा है, एक दो चार, तो पहला और सेकंड और थर्ड, ये तो पहला सेकंड और थर्ड आंसर न्यूक्लियर अपशिष्ट वैज्ञानिक निस्तारण, इसकी व्याख्या देखनी पड़ेगी। ये देखिए पहला थर्ड दे रखा है। दिए गए विकल्पों में औद्योगिक बहिस्राव, नाभिकीय अपशिष्ट का वैज्ञानिक निस्तारण, विषाक्त प्रणालियों का अनुचित प्रबंधन, मृदा प्रदूषण के स्रोत हैं। ये तीन नाम आप याद रखिए, कौन कौन से? बहिस्राव, नाभिकीय अपशिष्ट का वैज्ञानिक निस्तारण, विषाक्त प्रणालियों का अनुचित प्रबंधन, मृदा प्रदूषण के स्रोत हैं। मृदा प्रदूषण के अन्य स्रोत नगरीय तथा मेडिकल ठोस हैं, जिन पर कल हम लोगों ने बहुत सारी बात की थी, अब इस पर दोबारा बात नहीं करेंगे। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो है, प्रदूषित जल के कारण होने वाले मानव रोगों के सही समूह को पहचानिए। प्रदूषित जल के कारण मानव में बहुत सारे रोग होते हैं, अभी मैंने बताया था इन्फेक्टेड वाटर के कारण बहुत सारे रोग होते हैं। हैजा हो गया, अतिसार हो गया, टाइफाइड हो गया, पोलियो हो गया, हैजा, टाइफाइड, एंटिया तपेदिक और टाइफाइड, आंसू, एंटाइटिस, हैजा, अतितापी, अतिसार, टाइफाइड और तपेदिक, है ना, यही होगा क्योंकि पोलियो इसमें दिया हुआ है। पोलियो भी होता है किससे? 2014 से भारत से पोलियो उन्मूलित है। ये भी क्वेश्चन याद रखिए, कभी भी पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में कि भारत को पोलियो मुक्त कब घोषित किया गया है, 2014 में। लेकिन भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका और पाकिस्तान अभी पोलियो मुक्त नहीं है, इस वजह से हमेशा डर, इसीलिए पोलियो ड्रॉप अभी भी पिलाई जाती है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन हो गया। अब और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है किससे रिलेटेड है? सबसे महत्वपूर्ण प्रदूषक जो नदियों और झरनों के पानी की गुणवत्ता में कमी के कारण बनता है। पानी की गुणवत्ता में कमी के कारण क्या होता है? जीवाणु, पोषक तत्व, धातुएं, कुल घुलित पदार्थ, शैवाल। निम्नलिखित में सही चयन कीजिए। गुणवत्ता की कमी के कारण क्या होगा? जीवाणु आ जाएंगे, ठीक है, पोषक तत्व आ जाएंगे, धातुएं नहीं, कुल घुलित पदार्थ और शैवाल। तो इसमें जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए बी सी तीनों आ रहे हैं, धातुएं नहीं आएंगी। पानी की गुणवत्ता में कमी के कारण होता है, जीवाणु होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, शैवाल। A B E D E दे रखा है, ए बी सी। इसमें कुल घुलित पदार्थ। सबसे महत्वपूर्ण प्रदूषक जो नदियों और झरनों के पानी की गुणवत्ता में कमी का कारण बनता है। तो कमी का कारण क्या बनता है? कमी के कारण प्रदूषण नहीं होता, तो कमी किसके कारण होती है? जीवाणु के कारण होती है, यूट्रोट्रोप, पार्श्विक तत्व, पोषक तत्वों के कारण और धातुओं के कारण। इसका सही आंसर ए होगा। हालांकि इसमें जो और आंसर दे रखे हैं थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। शैवाल, शैवाल भी क्या करते हैं? पानी को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये क्या कहते हैं? लंबे समय के बाद पहुंचाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है किसकी? ये शैवाल अपने आप आते हैं, इसको मानव तो नहीं डालता है, तो इस पे इसलिए मानव से संबंधित प्रदूषण मानव से संबंधित है, इसलिए इसमें ए बी सी आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हो गया 122। दो तीन क्वेश्चन और हम लोग कर लेते हैं आज।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो कौन सा है? शक्ति मंत्रालय, भारत सरकार ने निम्नलिखित में किनके विलय से माध्यम से जल शक्ति मंत्रालय की स्थापना की है? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। जल संसाधन मंत्रालय, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय तथा पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय, सबको मिला के एक जल मंत्रालय की स्थापना भारत सरकार ने की है। तो ये इसका सही आंसर होगा। ये तो करंट से रिलेटेड है, आप किताबें पढ़ते रहेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 24, महानदी डेल्टा की भूमि की उर्वरता गोदावरी डेल्टा से कम होने के कारण क्या है? जल प्लावन। जल प्लावन के कारण सतही भूमि का कटाव हो जाता है। जब भूमि का कटाव हो जाएगा तो उर्वरता कहाँ रहेगी? तो इसका सही आंसर ये होगा। इसके लिए आपको ज्योग्राफी में थोड़ा जाना पड़ेगा, महानदी कहाँ से निकलती है और कैसे कैसे बहती है, वहाँ पे क्या होता है, बहुत अधिक पानी आ जाता है और इसके कारण क्या होता है, जमीन का कटाव हो जाता है, ये समस्या तभी आती है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और लास्ट क्वेश्चन जो हमारा रिलेटेड है वो मृदा में प्रदूषण का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है? क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। तो परिवहन क्षेत्र, कृषि क्षेत्र, तापीय ऊर्जा संयंत्र, हाइड्रो पावर प्लांट। तो इसमें कौन सा क्षेत्र नहीं है? परिवहन क्षेत्र मृदा में प्रदूषण से रिलेटेड नहीं है, हाइड्रो पावर प्लांट्स है, कृषि क्षेत्र है, तापीय ऊर्जा संयंत्र है। अब समझिए यहाँ पे मृदा, मृदा में प्रदूषण कृषि से सबसे ज्यादा होता है, कृषि में अपमार्जक यूज किए जाते हैं। परिवहन क्षेत्र से एस ओ टू निकलता है और एच एन ओ थ्री निकलता है, जो क्या करता है, एसिड रेन करता है। उसके अलावा तापीय ऊर्जा संयंत्र जो है, तापीय ऊर्जा संयंत्र से धूल के कण निकलते हैं, फ्लाई ऐश निकलती है जो पत्तियों पे इकट्ठा हो जाती है, सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है जो एसिड रेन के रूप में बरसती है, इस वजह से। और हाइड्रो पावर प्लांट तो किसी भी प्रदूषण का कारण नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, hydro power plant. Next question हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है किससे, लिस्ट मिलानी है, और लिस्ट इसमें दी ही नहीं है, लिस्ट इसमें दी ही नहीं है, इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये टाइपिंग मिस्टेक है, इसमें लिस्ट ही नहीं दी गई है, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है ये है, वायुमंडल में निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैसों के जीवन काल का सही क्रम। ये हमेशा याद रखिए, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं। इसमें नाइट्रस ऑक्साइड का जीवन काल सबसे अधिक होता है, नाइट्रस ऑक्साइड का जीवन काल सबसे अधिक होता है, और उसके बाद मीथेन दे रखा है, मीथेन दे रखा है, नाइट्रस ऑक्साइड दे रखा है, भूपृष्ठीय जोन दे रखा है, सी एफ सी इलेवन दे रखा है। सबसे कम जो होता है वो आप हमेशा ध्यान रखिए मीथेन का होता है। सबसे कम किसका होता है, मीथेन का, और सबसे ज्यादा याद रखिए तो ये ऑप्शन देखिए नाइट्रस ऑक्साइड किसमें है, तो इसका आंसर ये होना चाहिए, ये है। दूसरे में है क्या नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन, दू, हाँ दूसरे पे नाइट्रस ऑक्साइड है, तो आरोही क्रम बताना है तो दूसरे पे नाइट्रस ऑक्साइड है, सबसे ज्यादा आयु इसकी होती है और सबसे कम आयु मीथेन की होती है। तो इतना याद रखिए। इसकी व्याख्या देखिए आपको कुछ समझ में आ जाएगा। आयु लिखी हुई है, ये देखिए नाइट्रस ऑक्साइड, फिर सी एफ सी इलेवन, फिर मीथेन, फिर भूपृष्ठीय ओजोन। यहाँ देखिए आयु लिखी हुई है लेकिन ये ढंग से नहीं है। नाइट्रस ऑक्साइड की एज होती है 298 वर्ष, सबसे अधिक नाइट्रस ऑक्साइड की होती है, ये याद रखिए। तो ये याद रखेंगे तो अपने आप आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डीजल इंजन, डीजल वाहन अत्यधिक मात्रा में नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सूक्ष्म कण उत्सर्जित करते हैं, एकदम सही बात है। कथन, डीजल इंजन उच्च वायु ईंधन अनुपात वाले सांद्र मिश्रण से चलते हैं। देखिए यहीं पे गलती कर दिया है, सांद्र नहीं होता है, ये गलत है, ये गलत है। तो मतलब ए सही है और बी गलत है, ये आंसर होना चाहिए इसका। देखते हैं, both statement one, statement, statement one is correct but statement सही है, ये होना चाहिए आंसर, सही है, यही आंसर है। देखिए लिखा भी है, डीजल वाहन अत्यधिक मात्रा में नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सूक्ष्म कण उत्सर्जित करते हैं क्योंकि डीजल इंजन उच्च वायु इंजन अनुपात का तनु मिश्रण बनाते हैं। वहां सांद्र दिया है, यहाँ तनु दिया है, मतलब बी गलत है। तो ये आंसर आप हमेशा ध्यान रखिए। ये देखिए क्वेश्चन पढ़िए, यहाँ पे यही गलत है, सांद्र की जगह क्या होना चाहिए, डीजल इंजन हमेशा निम्न मिश्रण बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 128 हो गया। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है arrange the following fuels in the decreasing order in terms of the amount of carbon dioxide emitted. Carbon dioxide किससे निकलती है, इनका क्रम बताना है। तो कार्बन डाइऑक्साइड प्राकृतिक गैस से नहीं, कोयला, गैसोलीन, तो कोयले से सबसे ज्यादा निकलती है। कोयला ऑप्शन है बी हमारा, तो बी देखिए किसमें दे रखा है, दो में दे रखा है, ठीक है। और उसके बाद और गैसोलीन प्राकृतिक गैस से सबसे कम निकलेगी, बी के साथ ए किसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है। तो देखिए ये आंसर हो गया। बस आप ऐसे ही याद रखिए क्वेश्चन कि सबसे अधिक किससे निकलती है, सबसे कम किससे निकलती है, नेचुरल गैस से सबसे कम निकलती है और इससे सबसे ज्यादा निकलती है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है यह है वायु गुणवत्ता सूचकांक की गणना में निम्नलिखित कौन से प्रकार के सूक्ष्म कण प्रदूषकों का प्रयोग किया जाता है। तो हमेशा याद रखिए, कल बात हुई थी पीएम 2.5 और पीएम 10, सूक्ष्म कण में केवल यही दोनों आते हैं वायु प्रदूषक में, इन दोनों का नाम याद रखिए। क्वेश्चन बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, जब चीजें याद रहेंगी तो आप सीधे आंसर बता देंगे, उसके लिए परेशान नहीं होंगे। कौन से इस्तेमाल किए जाते हैं तो इसमें विकल्प दे रखा होगा और इन सबको मिलाएंगे तो जहां देखिए पीएम 2.5 हो और पीएम 10 हो, पीएम 10 और पीएम 2.5 ये है टोटल सस्पेंडेड पार्टिकल नहीं, पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव, ये हमारा ऑप्शन इसमें बी है और क्या है सी, कहाँ है ए बी बी सी, ये होना चाहिए। हाँ यही आंसर है, देख लीजिए। वायु गुणवत्ता सूचकांक की गणना में निम्न आठ प्रकार के सूचकांक प्रदूषणों का प्रयोग किया जाता है, इसमें पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव है, ठीक है, और गैसें हैं। तो कणों में केवल दो हैं और गैसों पे कल हमने बहुत सारी बात की थी। फिर एक बार जान लीजिए, ozone, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, carbon monoxide और अमोनिया है। कल जो क्वेश्चन था कौन सा शामिल नहीं है, वो कौन सी थी, कार्बन डाइऑक्साइड। इस तरह से आप चीज़ों को याद रख सकते हैं। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम लोग पर्यावरण से संबंधित संस्थाओं के बारे में बात करेंगे, जो सरकार के द्वारा या दुनिया के द्वारा जो पर्यावरण को सुधारने के लिए चीज़ें चल रही हैं उस पर बात करेंगे, उससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद।